Hello students, last video में हमने Acids और Bases की कॉमन केमिकल प्रॉपर्टीज पढ़ी थी। आज हम देखेंगे कि सारे Acids और सारे Bases में क्या कॉमन होता है। ठीक है, जब हमने केमिकल प्रॉपर्टीज पढ़ी थी हमने देखा था कि जो Acids हैं वो मेटल्स के साथ रिएक्ट करते हैं और हमेशा हाइड्रोजन गैस ज़रूर रिलीज होता है। ठीक है, तो इसका मतलब एक चीज़ तो हो गई कि जितने भी Acids हैं उसमें हाइड्रोजन होगा ही होगा। ठीक है, तो एक चीज़ और बोल सकते हैं हम इसको कि जितने भी कंपाउंड्स जिनके अंदर all compounds containing hydrogen are acidic बोल सकते हैं ना हम। जो सारे कंपाउंड्स जिनके अंदर हाइड्रोजन होगा they are acidic. तो इसको प्रूव करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट किया गया था। एक्सपेरिमेंट में क्या किया था, एक रबर कॉर्क लिया, रबर कॉर्क के अंदर दो आयरन नेल को लगाया, फिर उसके बाद इसको कनेक्ट किया था किससे, एक बैटरी से। बैटरी के थ्रू मतलब स्विच वगैरह लगा के एक सर्किट कनेक्ट किया गया था। एक बल्ब लगाया गया था, बल्ब के बाद ये बैटरी आई और इसको पूरा कनेक्ट कर दिया गया था इससे, इस कॉर्क से। अब इस कॉर्क को बेसिकली रखा गया था एक बीकर के अंदर और उस बीकर के अंदर सॉल्यूशन डाला गया था एसिड का। ये रबर कॉर्क है, ये आयरन नेल है, ये पूरा सर्किट तैयार किया गया है। ठीक है, अब जब इस सर्किट से इलेक्ट्रिसिटी पास कराएंगे तो क्या होगा कि जो एच सी एल है वो टूट जाएगा, तभी तो बल्ब ग्लो करेगा। अगर बल्ब ग्लो करेगा इसका मतलब कोई रिएक्शन हो रही है इसमें। क्यों? क्योंकि जो आयंस हैं वही करंट का फ्लो कराते हैं। तो करंट का फ्लो हो रहा है, अगर बल्ब ग्लो कर रहा है that means कि इसमें आयंस का फ्लो शुरू हो गया है। तो इसका मतलब जब एसिड टूटा होगा तो उसने आयन बनाया होगा। तो जब ये एक्टिविटी की गई थी तो ये क्लियर हुआ था कि जो Acids होते हैं, फॉर एग्जाम्पल एच सी एल है, वो क्या रिलीज करता है, हाइड्रोजन आयन और chlorine ion. So basically ions का सेपरेशन हो जाता है। सेम एक्सपेरिमेंट अगर आप किसी बेस को लेकर करेंगे तो ये चीज क्लियर होगी कि Bases में hydroxide ions होते हैं, O H minus. ठीक है, अच्छा, सो बेसिकली क्या हो रहा है, आयंस का सेपरेशन हो रहा है। अगर मैं एसिड को वाटर में डाल देती हूँ तो क्या होता है, तो सेम चीज होती है, तो आयंस का सेपरेशन ही होता है। जो एच सी एल है इसमें से हाइड्रोजन आयन अलग हो जाएगा और क्लोराइड आयन अलग हो जाएगा। हाइड्रोजन आयंस कभी भी सेपरेटली एग्जिस्ट नहीं कर सकते, they can not exist alone. इसीलिए ये hydrogen ions जाके वाटर के साथ रिएक्ट करेंगे और एच थ्री ओ प्लस बनाएंगे, जिसको हाइड्रोनियम आयन कहा जाता है। ठीक है, सो बेसिकली क्या बन जाएगा, H three O plus and C L minus. ये आयनिक फॉर्म में टूट गया। सेम वे अगर मैं सोडियम हाइड्रोक्साइड का बताया था तो Na plus और O H minus बताया था, ऐसे ही अगर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का बनाऊंगी तो मैग्नीशियम आयन और hydroxide ions बनेंगे, क्योंकि ये बेस है, दो hydroxide ions हैं तो दो hydroxide ions बनेंगे। सो I hope ये चीज़ क्लियर हो गई है। इससे हमें ये भी पता चल गया है कि जितने भी Acids होंगे उनके पास H plus ion होगा और जितने भी Bases होंगे या एल्कलीज, अगर वाटर में होते हैं Bases तो उनको एल्कली कहा जाता है, तो उनमें O H minus होगा। इसको मैं एल्कली बोलूंगी अगर ये सिचुएशन किसमें होगी, इन वाटर एक्वस फॉर्म में। ठीक है, अब मेरे को एक चीज बहुत क्लियरली समझ आ जाएगी, क्या Neutralisation reaction. क्या थी Neutralisation reaction? हमने पिछली ही वीडियो में पढ़ी थी Neutralisation reaction के बारे में। न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शंस होती हैं जहां एसिड और बेस मिलकर सॉल्ट और वाटर बनाते हैं। तो अभी कैसे बनाया ये चीज देखने के लिए हम देखते हैं, H C L है, N A O H है, ठीक है, ये एसिड है, ये बेस है, तो क्या होगा, ये दोनों मिल जाएंगे आयंस, ये टूटेगा H plus और C L minus में, ये टूटेगा Na plus और O H minus में। तो ये दोनों जो आयंस थे Na plus और C L minus, ये मिलकर बना देंगे क्या, सोडियम क्लोराइड। और ये जो H plus और O H minus है ये एक दूसरे के साथ रिएक्ट करके क्या बना देंगे, water. So basically this is how the neutralisation reaction occurs. अच्छा, एक चीज बताती हूँ आपको, जो Acids हैं या फिर Bases हैं, जब ये वाटर में रिएक्ट करते हैं ना वाटर के साथ, तो ये बहुत ही ज्यादा एक्सोथर्मिक होते हैं। एक्सोथर्मिक मतलब हीट प्रोड्यूस होती है, ठीक है, हीट प्रोड्यूस होती है। इसीलिए शायद आपने सुना होगा कि जब भी हम किसी भी कॉन्सेंट्रेटेड एसिड या कॉन्सेंट्रेटेड बेस को डाइल्यूट बनाते हैं, मतलब उसको पानी में ऐड करते हैं, तो एक चीज आपको हमेशा याद रखनी है, आप बीकर में पहले से लेंगे वाटर, उसके अंदर आप एसिड पोर करेंगे और बहुत ही स्लोली पोर करना होता है और कॉन्टिन्यूसली साथ साथ स्टर करना होता है, मतलब मिक्स करना होता है। आप एसिड को along the sides of the wall डालेंगे एसिड बहुत धीरे धीरे डालेंगे और उसको मिक्स करते जाएंगे। ऐसा क्यों किया हमने? हमने वाटर में एसिड क्यों डाला, हमने एसिड में वाटर क्यों नहीं डाला? पहले से एक बीकर में एसिड ले लेती और मैं उसमें पानी डाल देती, क्यों नहीं डाला मैंने? मैंने एसिड वाटर लेकर फिर एसिड क्यों डाल रही हूँ मैं? ऐसा इसीलिए करते हैं कि जो एसिड है, जैसा कि मैंने बताया, जब मैं इसमें पानी डाल दूंगी तो जो है वो स्प्लैश होएगा। स्प्लैश होने की वजह से जो उसको परफॉर्म कर रहा है उसको बर्न्स हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि रिएक्शन will be exothermic, बहुत ज़्यादा हीट जनरेट होती है। कभी कभार ग्लास भी ब्रेक हो जाता है एक्सेसिव लोकल हीटिंग की वजह से, एक्सेसिव लोकल हीटिंग। इसीलिए हमेशा कहा जाता है कि जो Acids हैं और Bases हैं, दे कॉन्सेंट्रेटेड वाले, they should be handled with care. हमेशा आपको उनकी बॉटल्स पे एक वार्निंग साइन भी जरूर दिखता है। क्यों दिखता है? इसीलिए दिखता है ताकि हम उसको बहुत ही केयरफुली हैंडल करें। हम उसको जब भी हम एसिड या बेस के अंदर पानी मिला देते हैं, अगर हम उसमें पानी मिला रहे हैं तो उसमें आयंस का कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाएगा। ठीक है, अगर मेरा कॉन्सेंट्रेटेड है तो उसमें H plus का कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर मैं उसमें पानी मार दूँ मार, डाल दूंगी तो उसमें H plus का कॉन्सेंट्रेशन कम हो जाएगा और H three O plus का बढ़ जाएगा, राइट। हाइड्रोनि हाइड्रोनियम आयंस बनने लग जाएंगे। सो बेसिकली आयंस का कॉन्सेंट्रेशन कम होने की वजह से इस मेथड को कहते हैं डाइल्यूशन, और उस सब्सटेंस को कहते हैं जो एसिड जिसके अंदर पानी डाल रहे हैं उसको कहेंगे डाइल्यूटेड। तो इसका मतलब अगर मैं H C L ले रही हूँ जो कि इनिशियली पानी मिक्स नहीं है तो वो है कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म, ठीक है। अगर मैं इसमें पानी मिक्स कर देती हूँ तो जो मेरे को मिलेगा that will be the diluted form, ठीक है। सो मोस्टली एक्सपेरिमेंट्स करने के लिए हम कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म ना यूज करके हम डाइल्यूट फॉर्म्स यूज करते हैं, so that it will be less harmful for the person who is performing the experiments. So I hope आपको ये क्लियर हो गया हो Acids और Bases के बारे में। अगर आपको कोई भी इशू है आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसको श्योरली इस रिजॉल्व कराने की कोशिश करूंगी। Thank you.